घर बेटे अपना मन पसंद खाना मंगवाईए फोन लगाईए खाना मंगवाईए मुबाइल संक्या 888444 0065735377765 तो आजी संपर्क कीजिए अस्सलाम आलेकूम और रह्मतुल्लाही वबरकात। मुहतरम नाजरीन अबने लोगों के लिएसित अजरीन आजरीन, हम इत्सक्रादरीन थम्तमा को खास तोर से जिन हालात से हम गुजर रहे हैं एक आजमाईश का दोर है के लौकडन का एक जमाना चला है और तमाम अभाब घरों के अंदर मौझूद है अब इन हालात में लोगों के जहनों में तरह तरह के वसाविस हैं तरह तरह के ख्यालात हैं और वो चाहते हैं के लगा रब रब लजब इनके तमाम मसाइल आसान कर दे तो इन तमाम सुर्टों में शरीयत ने भी बहुत सारी गुंजाईशें रखी है और अल्ला रबुलिज्जत ने हम तमाम को जो आजमाईश में रखा है उमीद है कि इन्शालला या आजमाईश आल्ला खतम भी करेंगे और फिर वही मुल्क के अंदर हर तरह की वबा ये तमाम चीज़ें इन्शालला खतम होंगी दुआएं भी हो रही हैं बजरगान दीन अमल भी कर रहे हैं और खुसी तोर से अज़कार भी हो रहे हैं और सदका और खीरात भी करके दूआउं का इhtigmाम किया जा रहा है और लोग आल्ला की तरफ रुजु हो रहे हैं रो रहे हैं ढ़ें तरप रहे हैं ये तमाम चीजें हैं इसके बाद इन्शालला उमीद है कि अल्ला तबारक और ताला कुछ अब रहम आ जाता है तो अल्ला तबारक और ताला हर तरह के आफियत के फैसले करते हैं तो चंद चीजें आप हज़रात की खिद्मत में हैं कि बास लोगों के जहनों में एक सवाल होता है कि हम तकदीर पर इमान लाए हैं जो हमारे मुकदर में है वो होगा तो बहराल यहां पर यह बात समझनी चाहिए कि तकदीर की दो किसमें है एक तकदीर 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 मुबरम اللہ تعالیٰ کے فیصلے میں جو ہونا ہے وہ ہو کر ہی رہے گا ہمارا کوئی بھی عمل وہاں کام نہیں آئے گا وہ جو ہونا ہے وہ ہو کر رہے گا وہ تقدیر مبرم एक और تقدیر ہے تقدیر معلق लटकी गुई تقدیر जिसके अंदर हमें बुन्जाइश है कि हम दुआ करें हम नेक अमल करें हम सद्का करें करके अल्ला की तरफ रुजू हो तो अल्ला तबारक और अल्ला हालात को बदल दें वो तकदीर जिस तरह कहा जाता है कि दुआओं के जरीए से तकदीरों को बदला जाता है तो बहरहाल वो तकदीर तकदीर मौलक जिसको कहते है तो अब यहाँ पर समझना है कि तक्दिर मुबरम, तक्दिर मौलग को समझने के बाद अब तद्बीर का मसला है असबाब, चुंकि दुनिया दारूल असबाब है अगर हम घर बनाते हैं तो हमें चाहिए कि अतराफ और अतनाफ में दिवार का नाम सिर्फ घर नहीं है ओपर च्छथ है तो वो घर है इसलिए कि सूरज से बचना है, बारिश से बचना है हवाओं से तूफान से बचना है तो दुनिया दारूल असबाब है अब तब जाकर च्छत होगा तो वो महफूस समझता है तो इसी तरीके से तदाबीर का इख्तियार करना दुनिया के अंदर बहुत जरूरी है और तद्बीर में से कष्टी में सवार हो रहें और कष्टी को सुराख अगर कर दे पानी अंदर आ रहा है अब वो समझ राए कि मैं आफियत में हूँ तो फरमाया कि वो आफियत में नहीं है वो कष्टी में पानी आएगा डूबने का खत्रा बढ़ जाता है तो बहराल तदाबीर इख्तियार करें अल्लह के नबी अले अले असलाथ उसलाद उसलाम ने भी फरमाया कि हमें चाहिए कि अल्लह की तरफ तकदीर तोर पर इमान भी हो और साथ ही साथ तदाबीर भी करें दवाई भी लें और परहेस भी करें और उंट को बांदें भी फिर जाकर दूसरे दरजे पर तवक्ल करें अल्लह पर भरोसा रखें तो ये तमाम चीज़ें अगर कोई बंदा सिर्फ तवक्ल कर रहा है तदाबीर अख्तियार नहीं कर रहा है और तकदीर पर उसका एमान नहीं सहीम है तो फरमाया कि वो भी कामिल नहीं है अगर कोई सिर्फ तकदीर बोल रहा है और तदाबिर भी इख्तियार नहीं कर रहा है और त holiness लुक्ल नहीं कर रहा है वो भी गलती पर है तो लिहादा ये the अलती चीजों को साथ-साथ हमें चलना है एक तो तदीर वं बस्छत हों आओे वर्ड़ूरी खईरी ही आम तोर पर कहा जाता है कि अल्ला पर भरोसा करें रख अल्ला पर भरोसा रखो किसी किस हालात में किस तरह हम करें खुसुसां इस दोर में अब जैसे कोरोना वायरस बीमारी चली हुई है आप जैसा पूरे दुनिया के डॉक्टर्स कह रहे हैं उलमा कह रहे हैं पूरे हुकूमतें कह रही हैं कि भई आप लॉक्डाउन हो जाओ घरों के अंदर बैठो महफूज हो जाओ तो फरमाये कि अब हमें इमान वालों को भी बात समझनी चाहिए ल्लाह की नभी आले सलातों के जमाने में जब ताउन की वबा वगयरा प्हिली थी फैलने वाली बीमारी थी तो उस मوقع पर भी कहा गया था कि घरों के अंदर मुक्यद हो जाओ लॉक्डाउन हो जाओ मतलब ये घरों के अंदर रहो इसलिए कि बास अम उके पर जिनके आहां वबा है जहाँ वबा फैले हुई है वहां पर कोई दूसरा शख्स दूसरे अलाखे से roots वहां άवाबा वाले हैं जिनकी आहां आजमाईश Allah की आ चुकी है वो अपने अलाके को छोड़ कर दूसरे अलाके की तरफ न जाने तो ये और दूसरी चीज़ तवक्ल ये तमाम तदाबीर को इख्तियार करने के बाद जैसे जहरीला वायरस अगर कहा गया वाकियतन पूरे दुनिया के लोगों ने पूरी उम्मत ने मान लिया पूरे डॉक्टर्स ने इसको मान लिया पूरे उलमा ने इसको कह दिया तो ऐसी सूरत में हमें चाहिए कि ये जो जहरीला वायरस है ये जहरीला वायरस के मामले में हमें इहतियात बरतनी चाहिए तो इहतियाती तदाबीर ये हैं कि मास्क का इस्तेमाल करें कंटिनियूसली मास्क का इस्तेमाल करें और सैनिटाइज करें अपने हातों को और हातों को हैंड तदाबिर को इख्तियार करें और इमान वाले को चाहिए कि बावजूर है इंपूजू के साथ रहे और सुन्नतों का हित्माम करें और इमान वाला तो जाहिरी तोर से भी पाक होता है और बातिनी तोर से भी पाक होना चाहिए और इमान वाला बातिनी भी पाक है जाहिरी भी और उसके अलावत तमाम लोगों को, जितने भी विरादराने वतन हैं, सब हैं, सब लोगों को ये हिदायात हैं कि वो मास्क इस्तेमाल करें, और पब्लिक्स में जो सोशल डिस्टेंस हैं, उसको मेंटेन करें, और एक दूसरे से एक मिटर, दो मिटर के दूरी और फासिले बनाए रखें, और इसलिए डिपार्टमेंट ने भी ये कहा हैं, कि आप दुकानों के सामने भीड़ भाड़ न बनाएं, कि जरा दूर दूर त फैले वाली बीमारी में एतिहाद किस तरह की जाए शरीयत के इतिवारत हैं? कि मास्क का इस्तेमाल भी करें, और सोशल डिश्टेंस मेंटेंटन करें, सबसे बेहतर सूरत ये है कि घरों में जहां तक हत्तल इमकान हो सके, जितने दिन तक हमें हो सके, ज्यादा से ज्यादा अयाम हम घरों के अंदर बिताएं, अब ऐसे मوقع पर हमें जो तकलिफ होती हैं हम सोचते हैं कि भई घरों में इतनी दर कैसे बढ़ सकता है एक इनसान तो फौरण अल्ला के नभी अले सलातु सलाम को याद करें शाब बिन अभी तालिब की जो घाटी में अल्ला के नभी अले सलाम को तीन साल तक कैद किया गया था मस्तुराद भी थी बच्चे भी थे, सोशल बैकार्ट किया गया था, अल्ला के नभी अले सलाम कैसी तकलिफें उस जमाने में उठाये होंगे आज सब कुछ मिल रहा है, राशन मिल रहा है, दूद मिल रहा है, तरकारियां मिल रही है, सब कुछ है और लोग थोड़ा बहुत आ रहे हैं आसानी के साथ, बस हमें इहतियात करना चाहिए, जितना हो सके अपने घरों में रहें, जितना हो सके भीड़ भाड़ वाले इलाकों से बचें, जितना हो सके और इसके अलावा नौजवानों को भी यह इदायद दी गई है, खाम खाम इदर अधर नदर अढ़ें, बलक로 आप जरूरत मंद हैं, जरूरत के लिए कुछ जा रहें तो आपको जाने के लिए इजाज़त जरूर मिलेगी, अगर आप खाम खाम एएसे ही जाना आकायए, या वो पुलीस इदर आने पर इदर आ इजहारें, इदर आने पर उदर जा है ऐसे हालात हैं हमें चाहिए कि जितना हो सके अपने घरों के अंदर मकैयद रहें असबाब इख्यार करें और घरों में रहने के बाद हमें नमाज वगारा का इहतेमाँ घरों के अंदर करते रहें अक्सर जो गुजिस्ता जुमाह है वहां पर देखा गया कि चन्द लोग जो नमाज अदा करने के लिए मस्जिद में आए और उन पर भी पर्शाशिंग के और से लाटी चार्च की गए हालांके ये ताइव आता ये एलान किया गया था कि मस्जिदों में जुमा की नमाज ना अदा करें फिर भी इस तरह आने वाले ज सुरत यही है कि हम सबसे पहले ये समझें इस बात को कि मस्जिद अल्ला का घर है लोग उससे बड़ा जालिम कौन होगा जो लोगों को अल्ला के घर से रोके लेकिन जब हालात ऐसे आजाते हैं वबाई अमराज हैं इज्दिमा की वज़े से आ रहे हैं एक दूसरे के के वज़े से आ रहे हैं तो ऐसी सुरत में हमें चाहिए कि मस्जिद के अंदर उतने ही लोग दो तिन अफराद या तीन से चार अफराद वहां पर नमाज अदा करें मस्जिद के जो मुसली पूरे मुसली ना आएं बलके पूरे मुसली अपने अपने घरों के अंदर से नहीं रोका जा रहा है इबादत से नहीं रोका जा रहा है तिलावत से नहीं रोका जा रहा है लाह के असकार से नहीं रोका जा रहा है हमें रोका जा रहा है इज्दिमा से पबलिक से यानि बहुत ज्यादा करोड से हमें रोका जा रहा है तो इसलिए आम तोरसे मसाजिद म एपने घरों को बनाए, ये वक्त ऐसे हालात है कि अपने घरों के अंदर, बाय जमात हम दो दो, तीं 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 तीन अफ़ाद मिलकर, हम घरों के अंदर नमास पढ़ें, और रही बाद जुम circuit की, जुमsupp 눌러 क उनको ले ले 2-4 एहबाब मिलकर जुमाः की नमास अदा कर ले, 4 अगर हैं तो जुम्हे की नमास अदा कर सकते हैं बाकी जितने अफराद हैं उनसे गुजारिश है कि वो जोहर की नमास इन्फिरादी तोर पर घरों के अंदर अदा कर लें च्छतों पर न पड़ें और दूसरी बहुत एक वबा और एक फैल गई है मसला ये भी फैल गया कि आ सारे चीजें देखकर फिर डिपार्टमेंट वाले फिर तकलिफ भी पहुंचाएंगे एक तो अल्ला अल्ला तबारकों ताला ने आसानी भी अता कि आसानी ये हैं अगर कुछ हालात ऐसे पेशार लेकिन वो वक्त ऐसा था कि लोग नहीं आ रहे थे लेकिन अब लोग सदित को आबात करें ये वक्त आएगा फिर अल्ला आपको मौकाद करना है हैं लेकिन इन अहाला में मिद्देख का भी साथ दें और उसके अलावा हम होकोमत से भी तरखास करते हैं कि जितने डिपार्टमेंट है उनके अंदर भी थोड़ी नर्मी भी हो दया भी हो वो इस तरह न मारें लोगों को कि उनको कोई दिमाख पर मार दें कोई या उनकी कोई किटनी पर मार दें ऐसा मार मार दें जिसकी वज़े से वो बेहोश होकर गिर पड़े ऐसा भी काम करने के या कोई कोमा में चला जाए ऐसे भी बहुत सारे वाकियात हो रहे हैं तो इन तमाम चीजों से भी मद्दे नजर रखते हुए मैं बुजारिश करता हूँ मैं डिपार्टमेंट वालों से भी के वो थोड़ा नर्मी भी बरते हैं मैं उमीद करता हूँ कि मेरी बात आपको पहुँच चुके इस महामारी को रोकने के लिए दूर करने के लिए कुरान और अधिस की निगराने में कोई वजीफा अलहम्दलिल्ला हमारे बज़रगाने दीन ने बहुत सारे वजाइफ हमको बताये है और उनमें से सबसे बहतर ये है कि अब आईसे सुरत में या मुजीबू का दौर पूरे शहर के अंदर चला हुआ है और इसमें हज़रत मौलाना सज्जाद नुमानी साहब दामत बरकातुम मुम्मत फ्यूजूँ उन्होंने भी कहा है उसके अलावा बहुत सारे उलमा एकराम ने कहा है और हमारे शहर के उलमा ने भी कहा है कि या मुजीबू कसरत से पढ़ें चुँके उलमा कमीटी से भी आवाज लगाई गई है कि या मुजीबू पढ़ें तो उसको पढ़ने के लिए हर फर्द रोजाना अगर 15,000 मरतबा रोजाना अगर पढ़ने का इहतिमाम कर लेगा तो एक बड़ी तादाद में ये चीज़ जमा होगी इसको हमें 90,000 करोड मरतबा रमजान की 27 रमजान तक हमें इसको पढ़ना है और जमा करना है मैं तमाम लोगों से अपील करता हूँ कि या मुझीबू कसरत से इसका इहतिमाम करें और अस्तफ़ार भी कसरत से पढ़ें और इसके अलावा ला इलाह इलाला भी कसरत से पढ़ें लेकिन या मुझीबू आप लोग अपने डैरी के अंदर नोट करते रहें पंदरा-पंदरा-पंदरा-थार मरतबा रोजाना पढ़ने का इहतिमाम करें इन्शालला ये तादाद हमारी उस वक्त कामिड हो जाएगी बहुत बहुत शुक्री है और उसके अलावा घुरबा को तक्सीम करने के सलसले में अब माशालला ये राशन वगेरा लोग तक्सीम कर रहे हैं मैं तमाम जमातों का और जमाम जमाम जमेदारों का उलमा का शहर में जो कर रहे हैं काम मैं उनका खेर मकदम करता हूँ अल्ला ताला बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और इसी तरीखे से आप लोग काम करते रहे हैं, यह मंसीवी भी काम कर रही है, उसी तरह उलमा कमीटी भी काम कर रहा है है। इसके अलावा भी कुरांती एसोसियेशन भी काम कर रहा है। और उसके अलब आप पूरे जमाते हैं, पूरे मसाजित के जिम्मेदारान इसकी फिकर में हैं, कि हम किसी तरह गुरबा को राशन पहुंचाएं, और उसके लिए मेरे जहन में एक छोटी सी राय है, अगर वो राय आपको पसंद आ जाए, अच्छी लगे, तो आप उसको भी के पूरे इलाके के अंदर, खास तोर से एक छोटा एक महला हम इंतिखाब करें, मैं समझो अभी एक गच्ची महल है, मैं यहाँ पर बैठा हूँ, साहबे हिस्यत कोई एक फर्द है, तो वो फर्द की जिम्मे ये हो, कि वो चार अतराफ के घर में, वो उनकी किफालत दो माह के लिए करें, और वो दूसरे एक शच्चा पो बोल दे, जो साहबे हिस्यत उसी महले का हो, कम से कम अगर एक हजार कत मजما है, एक हजार घर हैं, तो पानसो उससके अंदर साहबे हिस्यत होंगे, या पानसो उसमें जूरबा होंगे, तो पानसो अफराद उन पानसो की किफा अगर चार-चार घरों के इतिवार से कर लेंगे तो अलहम्दुलिल्ला हमें हिसाब नहीं लगेगा अल्ला ताला लाक्षों का काम ले लेगा ना इसके लिए किसी मीडिया की जुरूत पड़ेगी ना किसी जमात की ना किसी के जुड़ने की ना कमिटी किसी चीज़ की जरूत नहीं पड़ती हर फर्द अगर साहबे हैसियत चार-चार अफराद की निगरानी कर ले किफालत कर ले उनके गोली दवा का इहतिमाम कर ले या उनके राशन का इंतिजाम कर ले तो माशालला ये चैन अगर इसको बना दिया जाए और यही चैन अगर पूरे शहर में चल जाए तो अलहमदुल्ला हर फर्द अपने घर के अतराफ में चार-चार अफराद को देखता जाएगा तो अल्ला के फजलो करम से अल्ला तबारक और ताला हर घरीब की, हर यतीम की, हर बेवा की अल्ला तबारक और अल्ला उनके घरों के अंदर राशन का अंबार और धेर लग जाएगा इन्शालला ये बहुत आसान भी है इसके लिए कोई मुश्किल अमल नहीं है तो इसके लिए थोड़ा सा दिल बढ़ा करना है अल्ला ताला ने जिस जिसको साहबे हैसियत बनाया है उसको चाहिए कि बस वस फिकर इतनी फिकर कर ले कि मैं मेरे तरफ से चार अफराद की में फिकर करूँ और हर साहबे हैसियत ये अगर ये सोच लेगा तो अल्हमदुल्लाई बड़े पैमाने पर पूरे शहर के अंदर काम हो जाएगा मैं अल्ला ताला से दुआ करता हूँ कि अल्ला ताला जल से जल इस बीमारी को और इस वबा को खतम फरमाए और मैं जिमेदारान शहर के जो इस मुहिम में लगे हुए हैं सोशल अक्टिविटीज में लगे हुए हैं और उसके अलावा भी मीडिया का भी में शुक्र गुजार हूँ कि वो भी पूरे शहर के अंदर हर तरह की कोई भी धांदली होती है तो उसको बेनिकाब करके उसको सही रास्ते पर लाने की वो भी कोशिश कर रहे हैं और उसके अलावा आईसे मक्षे पर हमें चाहिए के मसाजित के बड़े-बडे जो जिम्मधरान हैं उनको भी चाहिए के वो उस सारे के सारे अपने नौजमानों की सही माणों में निगरानी करें ऐलानात करें, डिपार्टमेंट का भी साथ दें, हकूमत का भी साथ दें, अलमा की भी गदर करें इतमाम चीज़ों को करते हुए, इंशालला हम इस तरह आगे बढ़ेंगे और रहा हमारा वक्त जो घरों में गुजरता है, जिकर और अज़कार में गुजरने की फिकर करें और खास तोर से मुबाइल फोन के जरीए से दिन रात उसके पीछे कई नोज़वान पड़े हुए होते हैं मैं गुजरिश करता हूँ कि मुबाइल का इस्तेमाल मुखतसर करें और उसके अलावा तिलावत है, और उसके अलावा मुताला है, किताबों का मुताला है आप अपने असादिजा से या अपने टीचर से आप बात करके क्या किताबें पड़ सकते हैं उलमा से राए लेकर आप किताबों का मुटाला शुरू करें या पुरान हिफ्ज करना शुरू करें ये बहुत सुनेहरा मौका है पुरान का तरजमा उलमा की निगराने में फोन पे बात करके आप कर सकते हैं बहराल ये तमाम चीजों के पीछे पड़ेंगे तो हमारा जो लॉक ड़ून है इसमें इन्शालला बहुत बड़ा जखीरा इलम का हमारे अंदर जमा हो जाएगा और वालिदें की खिदमत का इस से बहतर मौका ने मिलेगा अउलाद अपने घर में जितना हो सके वालिदें की खिदमत करें मैं इनी ही चंद कलिमात के साथ अपने बात को खतम करता हूँ चुरके बहुत सारे नौजवानों ने कहा था कि भई आप थोड़ा मीडिया के तुरू मीडिया के हावाले से कोई बात जरूर करें तो मैं उन नौजवानों की फर्माईश पर गुजारिश पर मैंने इनके जरूरी बाते हैं आप हज़रात की खिदमत में रखी हैं मैं उम्मीद करता हूँ कि अल्लाथ सबसे पहले मुझे भी अमल की तुफिक अता फर्माएं और आप हज़रात को भी अल्लाथ सब कुछाएं